लाइन्स कलब पठानकोट की और से प्राधायन राजीव खोसला की ये ध्यक्ष्टा में घ्याला अनात आश्रम को अलमारी सहयोग वश भेंट की ताकि दी गई भेंट उनके काम आए और उनको प्रसंदता हो अज मेरा परिवार अनात आश्रम ग्याला नंगलपूर में जो स्थित है ये पठानकोट का इकलोता अनात आश्रम है यहां पर आज हमारे बीट में लाइन्स कलब के सभी मेंबर परधान रजीव खोसला जी विजेपासी जी सभी सदसे मैं सबका धन्यवाद करती हूँ आज उन्हें बच्चों के लिए समय निकाला है और उन्हें एकल मीरा भेंट की है तो नात आश्रम के सब पच्चों के और से सब परिवार के और से बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ पठानकोट के सभी जनता जनाना से में यही कहूंगी कि ये पठानकोट का एक ये नात किता बने और इनसे प्रेम करें ये सिर्फ आपसे प्रेम ही चाहते हैं धन्यवाद लाइन्स कलाब पठान कोट अपने प्रेज़ेंट लाइन रजीव खोशला दी देखता देविच समय समय ते लोगां दी सेवा कर रहे हैं अज जसी अनाथा शरम ज्याले विच आएं जिदे इंचार्ज महंत शिरी पिंग का बाबाजी है अज जसी इना नो इक मारी देती है क्योंकि साड़े प्रदा अंजी दी एई यो सोच है कि जित्थे चाहे दूर होवे चाहे लेड़े होवे जिड़ा मदा भी इना नो को यह फ्रोच करदा है ये हमेशा उनी मदद वास्ते अ अगे जा रहे हैं और पाई चाहे दे विच भी अगे जा रहे हैं लाइन्स कलाब पठानकोट दे परदान रजीव खोसला जी ने जदे परदान बढ़े हैं ये हमेशा लोगां दी सेवा वास्ते अगर सर रहें दे हैं कई बच्चे अनू स्कॉलर्शिप देते हैं अगे जा रहे हैं ते उधे लाइन्स कलब पठान कोट वलो साधे परदान रजीव खोसला दी अधक्षा अच्छ एक ग्याले पेंडीच एक प्रजेट कीता है जिदे इते इक अनात आश्रम चलाया जा रहे हैं ते उधे उधे जा रहे हैं ते उधे अधे लाइन्स क्लब अधे विच साधे परदान जी ने थे एक अल्मीरा पेट कीती है मैं परदान जी वल्लों आए होई सारे लाइन्स मेंबर दा बहुत-बहुत थैंक्स कर दा उन्होंने अपने कींती समय कटके थे आईने थैंक्यू एव्रीवन जैहिन जैह लाइन्स जिला पठानकोट का एक मात्र मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल वा कॉलेज चॉविस घंटे अम्बूलेंस सुविधा उपलब्ड डेडिकेटेड करोना वार एक्सपिरियंस्ट स्टाफ वाइट मेडिकल कॉलेज भूंगल नियर डीलेम रिसॉर्ट पठानकोट फास्ट वे पठानकोट की हर ख़बर को सोशल मेडिया पर देखने के लिए आप फास्ट वे न्यूज पठानकोट यूट्यूब चैनल फेस्बुक पेज को लाइक कीजिए ट्विटर और इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कीजिए और फास्ट वे न्यूज पठानकोट बाब बुलाइब